आपने एम्बूलेंस देखी होगी, लेकिन क्या कभी मोटर साइकल पर एम्बूलेंस देखी है? आज हम आपको एक ऐसे शक्स की कहानी दिखाने जा रहे हैं, जिसने अपनी मोटर साइकल को ही एम्बूलेंस में तबदील कर दिया है ये कहानी है एक ऐसे शक्स की जो अपनी मोटर साइकल एम्बूलेंस से जरुवत मंदो की मदद करते हैं जहां दूर दराज की इलाकों में बड़ी बड़ी एम्बूलेंस नहीं पहुच पाती है वहां ये मरीजो को अस्पताल पहुचाने में मदद करते हैं मेरा नाम है करीमुल हख बाइग अम्बूलेंस से मरीजो को अस्पिताल ले जाता हुचाने मेरी जो मा है ना रात दो बाजे बिना टीडमेंट की उनका मौध हो गिया वो दूग है मुझे और कोई गाउं का माताजी हो बच्चा हो बिना लेस से नाम होड़े तुव हम कैसे हस्पितल पहुचा हो बाइस एही जिंता में रहता था तब एक दिन चाही बागान में एक आदमी काम करते करते गीर गया माय ने तुरल मौरसेगल नेकाला आया वो दिन से मेरे डमक खुल गया यह थोटे से एक्टों मौरसेगल अभूलेस के काम कर सकता है रोट भी खड़ा भाइग नोदी होता है नाला होता है छोटा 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 रोट बाइक आम्बलेस यहां पर बहुत काम आता है जोड़ा अगाल में हसने लागा यह कैसे अम्बलेस हुआ भाई? फीर जो मर्जो को मठसे कि में बठा कि ले जाता हूँ लोगों ने बलता है बहुत अच्छा काम आई ये कर्मुल सब को इस्पिरेशन हो गया का उतिका कोई किसी को प्रबलेम है को परस्ट को रोध है को बोलने से प्रबलेम सॉल्व हो जाएगा अच्छा को प्रबल ओन रहते हैं बहुत सारे प्रसन ले गिया हम अश्पितल पर ले गिया बुद्धा से तब बच्चा तो कम से कम दस पुम्रो गाउं का आदमी को ले जाता है हम को बीपत में परने से दो उनके चला आता है हम लोगे बहुत उपआर होता है इस एलिया के लिए कर्मिलत भागवान सामान है टो जान भछाए हमको बलता है जो तुम बहुत दूसरा है रिगा में इंसान है जब दू चार पिस से नेक स्याद आ जाते हैं सबको तो हम नहीं लेज़ सकता है ना तब बहुत दूख होता है यह तो मेरे अभी ना सुच मा चलाया मेरे बहुत गर्वों का जानवास देगी बहुत इंसानों का जानवास देगी हाम जब तो मेरे जान है रहेगा एक एक जिन्दगी हम पचा देऊंगा जो अपने मजबूत एरादों से कुछ बढ़ा कर जाते हैं हर रोज हमें गर्व का एहसास कराते हैं वही लोग Invincible Indians कहलाते हैं INS विकरांत के फौलाद से बनावी ऐसे लोगों को सल्यूट करता है और आपसे अपील करता है कि इनकी कहानियों को शेयर करें आपके आसपास भी ऐसे Invincible Indians हों तो हमें बताएं हम उनकी कहानियां देश के कोने कोने तक पहुँचाएंगे